अजी नमस्का रादे रादे हरर महादेव मैं आपका आचार देव आज हम इस वीडियो पे चर्चा करेंगे मेस लगन मेस राशिवालों के लिए आने वाला समय 2021 कैसा होगा 2020 तो कुरोना ने ले लिया सभी के लिए संगर्श मै रहा तो आशा करते हैं कि आने वाला समय सब के लिए बेतर हो क्योंकि संगर्श की पस्चात कहीं न कहीं आशा को जो सूर्य है उदित होता है तो यदि आप मारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को शब्क्राइब करिए आपके मेश लगन मेश रास ही है तो तो आप वीडियो को पूरा देखिए आपके मेश लगन और मेश रास में एक ओवर सतक ग्रहों का गोचर और आपके उपर उन रस्मियों का प्रभाव कहां पे सकारात्मक कहां पे तुड़ा सनकारात्मक कौन-कौन सीरेज को connect करना है कौन-कौन सीरेज को disconnect करना है इसी पे हमारी आज की चर्चा होगी तो कोशिश करिए कि वीडियो पूरा दिखिए कहां पे आपके मतलग की बात आ जाए कहां से आप स्किप कर दें तो मतलग की बात छूड़ जाएगे तो जो नया वर्ष आ रहा है ये पुष्ट नशत्र में शनी के नशत्र में आ रहा है और मेश लगन के लिए निश्चित रोप से योग कारी है योग कारी होने के पीछे दो कारण है ठीक है न एक तो शनी इनके करम भाव में स्वगरही चल रहा है और लगन में मंगल है ठीक है न तो दो योग बने हुए है सस्योग बना हुआ है रुचक नामक महायोग बना हुआ है दो दो योग से इस कुंडली के स्टार्टिंग हो रह इन तीन चत्रों का योग लेके मेस रासी चलती है देखिए लगन और रासी दोनों एक साथ मैं पड़ेक्ट कर रहा हूं तो आप अपने अपने रासी और लगन दोनों को साथ मान के चलिएगा तो चूचे चो लाली ली लू ले लो आ ये इसके सब्द अच्छर आएंगे अगर इन पे आपका नाम पड़ रहा है तो आपकी मेस रासी है लगन भी आप प्रद्दिन का देख सकते हैं मने आप जान सकते हैं आप किस लगन में पैदा हुए हैं उसकी भी चर्चा करेंगे तो श्टार्टिंग करते हैं मेस लगन मेस रासी का आने वाला वर्ष 2021 कैसा होगा तो आपके लिए मंगल में शुब खामना की आपका जो श्टार्टिंग है बहुत अच्छा हो रहा है आपके लगन में ही आपके लगन के लाड़ मंगल इस्तित हैं मने प्राइम मिनिस्टर अपने आपिस में ही है तो यह आपके लिए सबसे बेतर होगा बहुत कम ऐसा आउसर आता है कि आपके लगन का लाड स्टार्टिंग में ही आपके लगन में बैठा हो तो आपके लिए योग प्रद ग्रह जो है नए वर्स की स्टार्टिंग करा रहा है अब आपके जब लगने स्टार्ट हो रही है नए साल में तो मंगल लगवक चार डिगरी के आसपास साड़े तीन डिगरी के आसपास उस समय आ भी रहा है तो इस टार्टिंग से फल प्रद होगा फल देने वाला होगा आपके अंदर कुछ विशिष्ट चीजें हैं कुछ अच्छाईयां हैं लेकिन कुछ नकारात्मक चीजों को भी लेके आप चल रहे हैं तो अपने विशिष्टाओं को और कमियों दोनों को जानना आपके लिए आवश्यक है तो मेश लगन और मेश रासी पहले चीजे जान लिए कि आपके अंदर कमिया क्या क्या है क्योंकि जब तक हम अपने कमियों को नहीं जानते तब तक उन फिर सुधार संबो नहीं है तो आप बहुत अच्छे बित्ति हैं एक अच्छी परस्टनालिटी आपके पास है और कमांड करना आपको अच्छा आता है दुनिया में जितने कमांडर होते हैं जो लोग इतिहास रस्ते हैं वो उन लगनों में से एक लगन आपकी है रिजिट नेचर है रिजिट होना कोई दिक्कत नहीं है दुनिया में रिजिट लोग ही कुछ कर पाते हैं और ढूर्बुल चलने वाले कुछ नहीं कर पाते तो इस ब्यक्तित तुकले के आपके जन्मे हुए हैं लेकिन आपके अंदर जो सबस बड़ा अवगुण है जल्दवाजी का उतावला पन एक सब दाता है उतावला पन तो मेश लगन उतावली लगन होती है और हर समिस्या का समाधान आप मार्पिट करके निकालना चाहते हैं क्योंकि सेनापती के लगन है और सेनापती लगन में भी द्वान है तो ऐसी लोगों को लगता है कि बातचीत करके समस्या का समाधान ना करके दो-दो हाथ करके समस्या का समाधान करना ज़्यादा उचित होगा तो यह आपकी एक निगेटिविटी है तो उतावले पन से बचें और हर समस्या का समाधान मार्किट करके निकाला जा सके इस विचार धारा से भी बचें आपका पंचमेश जो है शूर्य है बुद्धी चातुर आपके पास ब्यापक मात्रा में है नवंभाव का प्रतनित तो आपके कुंडले में गुरुदेयों कर रहे हैं तो अगर आप पंचमेश नोमेश का समपर्ग बना सके तो आपको संसार में आगे बढ़ने से दुनिया की कोई सकती रोक नहीं सकती वैसे भी यहाँ वर्षब आपके लिए निश्चित रोप से सफलता लेकर आने वाला है सफलता लेकर ही आएगा अपको मिलनी सुनिश्चित है अब जब आप नए वर्स में प्रविश कर रहे हैं तो ग्रोहों की स्थिती जो है लगन में मंगल है सिकेंड हाउस में रा हुआ है ब्रशब में लगभग उच्च का या उच्च के ही माने जाते हैं चंद्रमा स्वरासिस्त हैं चंद्रमा डिगरी वाई स्वरासिस चंद्रमा है कितना अच्छा योग है सुक्र के तु अश्टम भाव में है सूरे बुद्ध नवम भाव में और गुरू शनी सस्योग बना के सनी महराज गुरू के साथ नेच बंग गनवाट करके बैटे हुए दश्वाव कर्म भाव में तो योग प्रद कुंडली है आपकी अभी योग कब तक चलेगा तो जो ग्रहों की गड़ना है देखिए हम आपके लगन के लाड़ को ही पकड़ के प्रिक्शन करेंगे वैसे नवक्रों को पकड़ेंगे तो वीडियो हमारा कम से कम घंटों का हो जाएगा ज्यादा का हो सक तो आपके लगन में मंगल जो है विद्यमान है और ये मंगल आपको पूरा जनवरी और पूरे फरवरी लाश्ट तक बहुत अच्छा फल देने वाले हैं ठीक है ना फरवरी में फरवरी के फोर्त वीक में ये मंगल सिकंड हाउस में जाएंगी तो यहां तक आपको अपने पर्सनालिटी से लाव होगा आपकी कद काठी या आपकी प्रतिभा सब के सामने नजर आएगी अपने ब्यक्तित से आप सभी काम बना लेंगे आप कुणतिया स्वस्त रहेंगे सिर्फ आपको अपने क्रोध पर अंकुस रखने की अलशित्ता है पकाया स्वास आपका अनू में ही चल रहे हैं तो पंचम का स्वामी पंचम में है लगन का स्वामी लगन में है और नो मेंस अपने से दुती है तो बहुत अच्छा योग बना हुआ है आपके कुणतिया में अब यह मंगल जब तक लगन में है तब तक आपके लिए बहुत अच्छा है लेकिन य मंगल का गोजर हो रहा है आपके कुंडली में सिकंड हाउस में राव आल लेड़ी वहां पे बिद्धवान है तो राव के संपरक में मंगल के आते ही आपको अपने वाड़ी पे कंट्रोल रखना होगा आपके वाड़ी से आग निकलना सुरी होगी अंगारक योग बनेगा है तो मुख में अंगारक योग बन रहा है कुटुम में अंगारक योग बन रहा है धन पे अंगारक योग बन रहा है आपके वाड़ी के द्वारा आपके परिवार में बित्रो होगा परिवार इसे निक सकता है कि कुछ दोस्तों के शंगत में आके आप नसा इत्यादी की और भी प्रेवित हो जाएं धोम्रपान करने की आदत पढ़ सकती है यह गरम गरम जो चीजों होती हैं उनको भी खाने के आदत आपकी पढ़ सकती है आग मुख के अंदर जा सकती है तो नसे से भी अपने आ होगा धन हानी होगी कुटमम में क्लेस होगा आप अपने आपको सहज नहीं पाएंगे सबसे अच्छा उपाय है खुदपन यंत्रण रखना जल्दवाजी ना करना और कभी-कभी बुद्धिमानी इसी में है मौन हो जाना अगर आप यह कर सके तो लगने सपने स्थिति भा यहां पर मंगल परिवर्तित हो रहे हैं वहीं पर सूर्य देओ लगन में आ जा रहे हैं तो सूर्य देओ तेरा और चौदा को आपके लगन में उच्छ को किया रहे हैं अब पंचमेस का लगन में उच्छ का होना बहुत संदर योग बना रहा है पंचमेस का लगन में उच्च का होने का मतलब है कि आप पंचम क्या है पंचम आपके एजुकेसन का है पंचम आपके प्रेम का है पंचम संतान का है पंचम आपके बुद्धी का है इस्ट का है तो यहाँ पे यह सारी चीज उच्चता प्राप्त हो रही है तो आपके education में उच्चता प्राप्त होगी, बुद्धी में उच्चता प्राप्त होगी, इश्ट का बल मिलेगा, तो इस समय आग कोई प्रतियोगी परिच्छा दे रहे हैं, कोई आपने सरकारी आवेदन कर रखा, उसका result आने वाला है, तो आपके favor में ही आएगा, कोई doubt ही time में हो सकता है, प्रधानी का चुनाओ हो रहा IUP में, तो इस time अगर आप चुनाओ लड़ते हैं, और आपकी ये लगन है, तो आपको चुनाओ में सफलता मिलने से कोई शक्ती नहीं रोख सकती, आप बुद्धीवल के द्वारा लोगों पे सासन करेंगे, लोगों का हरदय जीत लेंगे, तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है, सरकार से आपको लाब मिलेगा, जनता से लाग मिलेगा, आप अपने इश्ट के स्थरण में रहिए, बढ़ों के मान सम्मान करिए, बढ़ों की बात मानते रहिए, उसके बास से थोड़ा सा time आपका फिर चिंज ह होगा, ये समय बहुत अच्छा है, अब continuous आलवर आपके लिए अच्छा नहीं होगा, दो जून से लेके और जुलाई, फोर्थ वीक तक, थर्ड वीक, लास्ट तक, आपके मंगल जो है, फोर्थ हाउस में जा रहे हैं, और जो मंगल का फोर्थ हाउस में जाना, मने निम्न क हो जाना, और मंगल यहां अश्टमेस हैं, तो मंगल को नीच का दोस या निम्न का दोस रादे, रादे, जहां खुद को भी लगेगा, वहीं माता के लिए भी थुड़ा कश्टकारी है, अब अगर आपके कुंडली में मंगल नीच का है, आपके कुंडली में चंद्रमान न में है, तो यह समय आपके माता के स्वास के लिए निश्चित रूप से हानिका रख होगा, मा के स्वास का बिसे स्ख्याल लखें, आपके घर में तनाव पून माहौल क्रियट होगा, तो पहले से सावधानी रखें, तनाव ना आने पाए, अब इसके पस्चात आप देखें तो 20 जुलाई से लेके 6 सिप्रेंबर तक मंगल आपके पंचम भाव में होगे, तो पंचम भाव में लगनेस का पंचम में जाना रादे रादे है, हर तरह से आपको सफलता देने वाला होगा, बुद्धी वल, सारेरे कबल, मानशी कबल, लोगों का प्रेम, लोगों का इश ने सब कुछ आपको इतना ज्यादा मात्रा में मिलेगा या बहुत इजली आप राप्त कर सकते हैं तो आपके कोई परिच्छा हैं आप सफलता प्राप्त कर लेंगे आपके नौकरी कावेधन की हैं तो यहां को सफलता प्राप्त होगे क्योंकि इसकी सब्तम द्रिश्टी में जाएगा तो आपके लिए परिशानी देने वाला होगा क्या परिशानी देगा आप बात बात पर जगड़ना शुरू करेंगे रोग भी आपके शरीर में आ सकता रत्य विकार आपको सकता इसलिए साउधानी रखने हैं ठीक है ना 22 सब्टूबर के बाद लेके चार दि और शक्रश्ट दिष्टि धनवाओ को देख रहा है तो सब्सक्राइब कोई आपसे ताल मेल ना बिगड़ने पाए संसे ना आने पाए क्योंकि सेकंड आउस में राव हुआ है संसे भी दे सकता है अगर संसे आप नहीं आने दिए ताल मेल नहीं बिगड़ने दिए ये लता देने वाला हो झां इसके बाद दिसंबर से लेके लंगल तो आपके लिए अच्छा गया है कि मंगल का पूरा मुMेट मेसले अच्छा है यहैं यह सब से अच्छी बात देता है तो पाइस इत्यादी की परिशानी आपको हो सकते हैं तो पर अपने सिहत का ध्यान रखें ये मंगल का मुवमेंट था तो कि लगन को रासी को हम पकड़ रखें हैं अब यहां पर आपके कुंडली में जो बड़े प्लेनेट हैं सनी का मुवमेंट लगबक मकर में है क ठीकर ना अभिससली का मुवमेंट जो है 23 मैं कौवकरी होंगे फिर मारगी में इंका जो तो यह दोनों तरह से आपको लावी देने वाले हैं वैसे भी सनी कमोमेंट इस समय मकर में हैं लेकिन सनी फल किसका दे रहे हैं कुमबका तो आप्टर मई सनी निश्चत रोप से आपके करव फत्का विस्तार देंगे आने वाले 15 माह आपके जीवन को बदलने वाले होंगे सर अगेस भी आपके करव भाव में ही गोचर कर रहे हैं तो मेर्श लगन वालों को आने वर्स आने वाला वर्स अगर आप सरकारी नौकरी ये नौकरी के छेत्र में त्यारी कर रहे हैं तो आपको सफलता देने के लिए कृत संकल्प है बस उत्तिष्ठ जागरत आप योग ले के बयठा हुआ है क्यूं बोला रहा है आपको चंका दूंगा लें कमहेनक तो कर कर्यों में ठुड़े आपको नब ़ाखें से आपकी लक्ष्ण होगा गूलो का ईब प्रचुचार लगवक एक ही घर में इनका मुम्में नहीं हो परिवर्थित होते रहेंगे तो सूर जब भी आपको कुंडली में हस्टम में द्वादस में जाएंगे आपको परिशानी देंगे याद रखेगा तो अपने चिंतन पर ध्यान लखेगा, विचार धार आप ध्यान लखेगा, वांडे पर कंट्रोल लखेगा, कोई काम स्वंच समत्की करेगा बकाया सूरी का मुमेंट कहीं भी होगा, आपको फल देने वाला ही होगा सूर निमने के भी होंगे तो पराक्रम में होंगे पराक्रम आप करेंगे बुद्धी आपकी पराक्रम करवाएगे और बकाया चार ग्रहों का मोमेंट नहीं हो रहा है राव के तू गुर्व और शनी ये आपस में गूम रहे हैं चंद्रमा चुकी ढाय तीन देने परवर्दी तो रहा है बुद्ध शूर के आसपास ही रहेगा तो ये था मेश लगन मेश रासी वालों के लिए आने वाला वर्स कैसा रहेगा उपाय के तोर पे जहां पर आपको परिशानी आ रहे है अपने पंचमेस को और अपने नोमेस को मजबूद करें अपने पंचमेस और नोमेस की अराधना करें तो जहां पर आपका जैसे अंगारक दोस्त बनेगा तो आपकी धनहानी होगी कुटम में परिशानी आएगी तो कुटम में परिशानी ना आए धनहानी नहो इसके लिए आप मालच्मी को पाशना करें गाय को मीठी रोटी खिलाएं इस्त्रियों का सम्मान करें निश्यत्रोप से यह समय आपके लिए बेतर निकल जाएगा अब जैसे यह आपका लगने स्खष्टम में जाएगा आपको जगड़ा करने के पुरिक्ति करेंगे हमारा पैसे जल्दी बापरश करो तो यह समय आप अपने पंजमेश और नोमेश को मजबूद करने का अगर पंजमेश नोमेश की रस्मियां आप कलेक्ट करते रहे तो फिर आपको कोई भी परिशानी नहीं होगी आपका मंगल का जो मोवेंट अश्टम भावा में जो हो रहा है इंड में वो आपके स्वास को खराब करेगा कीतु की उपस्ति वहाँ पे आपको गुप्त रोग दे रही है या गुप्त मार्ग से आने वाले धन में परिशानी हो रही है ति यह सारी परिशानी नहीं हो इसके लिए आप कोशिच करें अपने नोमेश को करें चोटे-चोटे उपाय आप करें और निश्चित रोप से आने वाला 2021 मेस लगन के लिए योग कारत है क्योंकि आपके लगन का लाड योग में ही आपको नैवर्स में प्रिश कर रहा है सनी आपका ससनामक योग बनाके बैटा हुआ है गुरू नीच बंग राज योग बनाके बैटे हुए है तो आपके लिए 2021 निश्चित रोप से सफलता देने वाला है तो आपके लिए मंगल में शुब कामना रादे रादे